सब्सक्राइब किजे मेरे यूट्यूब चैनल को और दबाईए नोटिफिकेशन बेल को और पाईए मेरे हर वीडियो की अपडेट सबसे पहले नमस्कार दोस्तों मैं हूँ सुबास और आप सभी का स्वागत आपके ही अपने क्यार कैसे यूट्यूब चैनल में दोस्तों अगर आप फ्लैट या जमिंग की रेष्ट्री करा रहे हो या बैंक में अकाउंट आपन कर रहे हो या किसी अन्य कारण वस आपको ततकाल में पैन कार्ट का आवे सकता है तो आज के इस वीडियो में मैं लेकर आया हूँ आपके समस्या का समधान आप सभी पैन कार्ट के लिए अपलाई करके इंस्टेंटली अपना पैन नमबर पा सकते हैं अपने पैन कार्ट को डाउनलोड कर सकते हैं वो भी फिरी में किसी को कोई चार्ज नहीं देना होगा पैन कार्ट सभी जगा पे माइन होगा और इसके लिए आपको किसी तरह का कोई document भी upload नहीं करना होगा. requirement क्या है समझे आपका आधार CARD बना होना चाहिए, आपके पास आधार नमबर होना चाहिए और आपके आधार CARD के साथ आपका mobile number linked होना चाहिए और वो mobile number active होना चाहिए आपके पास होना चाहिए, सारा काम आपके आधाल नंबर से हो जाएगा ठीक है दोस्तों आप PC या मोबाइल में ब्राउजर कोई भी ओपन कर लें आपको जाना है Income Tax India e-filing.gov.in वेबसाइट पर वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक में मिल जाएगा आप लेप्ट साइड में आएगे देखेंगे Quick Links में एक ओप्शन है Instant Pen Through आधा इस पर आप क्लिक कर देंगे आपके सामने दो ओप्शन आएगा Get New Pen और दूसरा Checker Status Download Pen सबसे पहले तो आपको Apply करना है तो Get New Pen के ओप्शन पर आप क्लिक करेंगे और जब आपका अप्लिकेशन सब्मीट हो जाएगा उसके बाद Instantly आपका Pen Number आपको मिल जाएगा आप Pen Card को Download कर सकते हैं किस ओप्शन से Checker Status Download Pen से ठीक है दोस्तों मेरी बातों को ध्यान से सुनिएगा क्योंकि इंटार प्रोसेस मैं यहां पर आपको दिखा नहीं रहा हूँ क्योंकि मेरा ओल्रेडी जो है वो Pen Card बना हुआ है लिए आपको किसी तरह का कोई दिक्कत नहीं होगा मैं सारा डिटेल आपको समझा दूँगा ठीक है साखे इंटार नबर फो इंटाओके आपको क्लिक करेंगे आप क्लिक करेंगे देखिए सबसे पहले कहेगा आपको प्लीज एंटार यूर्ओ अदाल नंबर फो ज sex । यहां पर आपना अदहार नंबर एंटर करेंगे दूसरा देखिए capture code है उसे यहां पर आप enter करेंगे और terms and condition में नीचे चार टर्म condition दिया हुआ है पहला है कि आपने कभी pen number के लिए apply नहीं किया है दूसरा है कि आपके आधार के साथ mobile number linked है तिसरा है कि आधार card में आपका जो है complete date of birth mention है और चोथा है कि आप minor नहीं है और पांचवाँ आए कि आप यह सारे condition को पढ़ लिए है ठीक है तो I confirm that पर करेंगे मतलब कि आप सारा condition accept करते है generate आधार OTP पर आपको click कर देना है जैसे ही आप click करेंगे आपके आधार से register mobile number पर एक OTP आएगा और आप next step में यहां आ जाएंगे और पर कहेंगा कि OTP एंटर करें तो जो OTP आपको मिलेगा उसे enter कर देंगे उसकी बाद नीचे एक option होगा कि आप validate करते हैं और लेंगे आपका फोटो होगा आपका नेम होगा address होगा सारा चीज आपके सामने सो करेगा वैसे address pen card में नहीं होता है लिए वहाँ पर सब कुछ आपका सो करेगा ठीक है date of birth हो गिए रहा उसके बाद नीचे जो है चार तीम terms and conditions होगे जिस तर से यहाँ पर तीम term and condition और चोथा option होगा आप रीट दी terms and condition वहाँ पर भी पहला कहेगा कि आपने कभी नहीं बनाया है अपना pen number यह option होगा दूसरा option होगा कि अगर आप apply करते हैं और आपका पहले से बना हुआ है तो 10,000 के आसपास का आपको penalty मिलेगा इसी तरह का तीसरा भी कुछ option है आप confirm करेंगे कि आपने कभी apply नहीं किया नीचे एक option होगा जहाँ पर generate आधार OTP है उसी जगह पर एक option होगा submit जैसे आप click करेंगे आ जाएगा thanks for submitting application for pen card और आपका reference number generate हो जाएगा आप उसे note कर लेंगे ठीक है दोस्तों अब है कि आपने apply कर दिया अपने pen card के लिए आपको pen card अपना number लेना है और pen card download करना है इसके लिए कहा back आएंगे instant pen through अधाल पर फिल से जाएंगे check status download pen पर आप click करेंगे instantly आपने जो apply किया था वह आपका generator का आपको मिल जाए कोई wait नहीं करना है यहाँ पर आपको अधार number mention करना है again यहाँ पर आपको capture code देना है enter करना उसके submit पर click करेंगे आपके mobile number पर OTP आएगा उस OTP को enter करेंगे जैसे enter करेंगे आपके सामने बताएगा कि your pen number generated allotted करके pen number mention होगा download pen का एक option होगा जैसे click करेंगे आप आपका pen card download हो जाएगा आप उसे open करेंगे PDF format में आपको मिलेगा open करेंगे वहाँ पर password मांगेगा password क्या आपका date of birth मान लिजे कि आपका date of birth है 10 जनवरी 1992 तो आपको लिखना है 10 उसके बाद 01 उसके आद 1992 जैसे करेंगे click वो download हो जाएगा आप चाहें तो उसे print करवाके रख ले सकते हैं और जहां जल्दत है आप दे सकते हैं कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा एक बात का आप ध्यान रखेंग कि उसमें कोई भी signature नहीं होगा क्यों नहीं होगा वहाँ सारा data गया है अधार से अधार card में आपका signature नहीं ठीक है वो digitally signed है वहाँ signature की requirement नहीं हो गया ऐसा नहीं है कि वह valid नहीं सारे जगह पे valid होगा वहाँ पे QR code होता है उससे वह चीज जो है check हो जाता है सारा data सही है या ठीक है तो अगर आपको सारा चीज समझ आ गया हो तो like किजेगा comment किजेगा कोई confusion हो तो भी comment किजेगा मैं पूरा परियास करूंगा कि आपके confusion को दूर कर सकूँ जायदा से जायदा इस वीडियो को share किजेगा ताकि दूसरे लोग भी जान सकें कैसे वो instantly अपना pen number पा सकते हैं वो भी बिलकुल फिरी मैं इस चीज के लिए cyber cafe वाले 100, 200, 300 चार्ज लेते हैं वैसे 150 तो पहले चार्ज देना पड़ता था NSDL को 167 था देन कुछ बढ़ा था सायद NSDL और UTI वाले को तो वो सारा चीज भी यहाँ पर कुछ भी नहीं लगेगा काफी स्विधा दिया है प्लेस कर दिजेगा ताकि आप साना इंपोर्टेंट अपडेट्स पास सकें ठीक है दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद